आमजन की शिकायतों को सुनने के उप्रांत उनका समय रहते निस्तारण के जाने के उद्देश्य को लेकर पूरे प्रदेश में महा के पहले और तीसरे शनिवार को संपूर्ण समधान दिवस के रूप में जनता दर्बार का आयोजन की आजा रहा है जिसमें जनता द्वारा शिकायते दर्च कराई जा रही है और जिला प्रशासन के आला अधिकारी जनता की शिकायतों का समधान कर रहे हैं इसे उद्देश्य को लेकर मुरादबाद की सदर तैसील के सभागार में संपूर्ण समधान दिवस का आयोजन की आ गया जिसमें जिला अधिकारी शैलेंद शैलेंद्र कुमार सिंग द्वारा सभी विभागी अधिकारियों को शिकायतों का गुरवत्ता के साथ समधान करनी के इनरदेश दिये गए और कहा गया कि समय सीमा के अंतरगत शिकायतों का समधान कर शिकायत करता को भी अवगत कराया जाए इस दोरान उन्होंने सभी बताया गया किस तरह की चिकायत है एक बैसिकले कि कुछ लो की जमीनें और परमाईस के माम्ने आए, कुछ विकासे समन लिख दर्म आगे हैं, को सालक्डाली घान जा सकते हैं. अपना पूष समस्या हैं, जो क्राईन से लेटेड हैं, उसकी समस्या हैं. पारदीलिबी भागे को समस्या हैं. इस्काईट गाएनी आपको कि आधेना सब्सकार से बॉल इस्ता को बचा. तो पना से लिखता मगोडे है जो कि लिखता हैं. इस मौकिब पर मुख्य विकास अधिकारी सुमित्य अदव, SGM प्रग्या यादव, सियो हाई वे देजदी पक सिंग, परियोजना निदेशक, सतीश मिश्रु पंचायत राज अधिकारी आलोग प्रियादर शी अधिकारी, सदर परमानन सिंग, जिला कारिक्रम अधिकारी, ड इमराज मीना द्वारा सभी थाना ध्यक्षो को दिश्रा नर्देश दिये गए।